नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ziva Study पर। तो कल आपने एक नोटिस देखा होगा जो वायरल हो रहा है, जिसमें आपको राज्य सरकार की जो है सौ दिन की कार्य योजना के बारे में बताया गया है। तो उसमें जो आपका है वो साफ साफ लिखा है कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की जो है वो तीस दिन की अवधि में जो जितने भी खाली पद हैं उनकी जानकारी मांगी है और दस हज़ार से प्लस जो व्याख्याताओं की क्या डीपीसी भी करनी है। तो इससे क्या और पद खाली होंगे सेकंड ग्रेड में, तो कुल मिला के कितनी भर्ती आ सकती है। और मैं हर एक वीडियो में आपको बताता रहा हूँ कि सबसे पहले फर्स्ट ग्रेड की वैकेंसी आएगी, फिर सेकंड ग्रेड की आएगी और थर्ड ग्रेड को आप एक बार भूल जाएं, पात्रता हो सकती है। ये बात मैं हर एक वीडियो में बताता आया हूँ। और ये जो सौ दिन की कार्य योजना जो राज्य सरकार ने जारी की है उसमें भी आपको साफ दिख रहा है कि थर्ड ग्रेड का कोई जिक्र नहीं है और फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के खाली पदों का जो है डेटा मांगा है। तो मैंने आपको पहले ही कहा था, तो आप Ziva Study को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हर एक चीज़ यहाँ पर फैक्ट के आधार पर सही और सटीक बताने की कोशिश की जाती है। मैंने आपको पहले ही बोला था कि थर्ड ग्रेड में पदों की संख्या खाली नहीं है, जिसकी वजह से आपको क्या है थर्ड ग्रेड एक बार नहीं देखने को मिलेगी दो तीन साल, और फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेगी और लोकसभा चुनाव से पहले देखने को मिलेगी। हर एक बात आपको Ziva Study पर मैं हर एक वीडियो में बताता रहूँ और वही बात लगभग सत्य होने वाली है। तो आप इसी बात पर Ziva Study को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। और जो मैथ वाले स्टूडेंट है वो Ziva Study मैथमेटिक्स पर जुड़ सकते हैं। वहां पर मैं सेकंड ग्रेड की मैथ से रिलेटेड क्लासेस भी डालता हूँ और आपको वहां पर थोड़ा सा जो चीज पढ़नी चाहिए आपको उसके बारे में बताता हूं। तो Ziva Study मैथमेटिक्स सर्च करके उससे भी जुड़ सकते हो आप, ठीक है। तो अब बात करेंगे कि कौन सा एग्जाम पहले हो सकता है। तो मैं वापस बता रहा हूं आपको कि फर्स्ट ग्रेड आपकी सबसे पहले होगी, ठीक है। उसके बाद में आपकी सेकंड ग्रेड होगी और पोस्ट कितनी आ सकती है तो अच्छी खासी पोस्ट आएगी, कारण कि डीपीसी होने के बाद में जो है फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड दोनों में पोस्ट जो खाली है उनकी संख्या बढ़ जाएगी, जिसकी वजह से सेकंड ग्रेड भी आपको अच्छी खासी देखने को मिल सकती है। और सबसे ज्यादा पोस्ट आपकी यहाँ पर मैथ में आएगी। कारण यह है कि मैथ की इस बार खाली गई है पोस्ट, वो बैकलॉग में भी जुड़ जाएगी। प्लस जो है आपकी मैथ की अभी भी जो है अस्सी परसेंट के आसपास पोस्ट खाली है जो स्कूलों में, तो उसकी वजह से आपको मैथ की सबसे ज्यादा पोस्ट देखने को मिल सकती है। बात हम करें फर्स्ट ग्रेड की, तो फर्स्ट ग्रेड में अगर जो है लगभग 6000 से प्लस वैकेंसी आ सकती है और इसमें आपके हिंदी और राजनीति विज्ञान की सबसे ज़्यादा पोस्ट आने की संभावना रहती है और इसी की सबसे ज़्यादा पोस्ट आ सकती है। एग्जाम की बात करें और नोटिफिकेशन की बात करें तो आपका जो इन दोनों का नोटिफिकेशन हो सकता है एक महीने के अंतराल में आ जाए या फिर दोनों का साथ में ही नोटिफिकेशन आ जाए, और ये आपको फरवरी के अंदर या फिर मार्च के अंदर मिल सकता है और इससे भी पहले आपको देखने को मिल सकता है दोनों का नोटिफिकेशन, ठीक है। एग्जाम आपका फर्स्ट ग्रेड का पहले होगा, फिर सेकंड ग्रेड का होगा। फर्स्ट ग्रेड का आपका एग्जाम लगभग आप मान के चलो सितंबर अक्टूबर में करवाया जा सकता है और सेकंड ग्रेड का आपका दिसंबर या फिर जनवरी स्टार्टिंग में, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट तैयारी कर रहा है जिसकी एम ए एम एस सी हो चुकी है फिर अभी फाइनल ईयर में, क्योंकि एग्जाम आपका सितंबर अक्टूबर में होगा और फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड में ये रूल होता है कि अगर आप फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड की तैयारी कर रहे हो और लास्ट ईयर में हो, चाहे वो पीजी का लास्ट ईयर हो या फिर बीएड का लास्ट ईयर हो, तो उसमें आपका जो है एग्जाम डेट से पहले आपकी बीएड या उसका जो जो भी आप एम ए एम एस सी कर रहे हो उसका रिजल्ट आ जाना चाहिए, ये रूल होता है। तो अभी ये एग्जाम सितंबर अक्टूबर में होगा और तब तक आपकी बीएड अगर चल रही है, फाइनल ईयर है, तो वो भी कंप्लीट हो जाएगी। और जो अगर आपकी सेकंड ईयर जो एमएससी जो फाइनल अगर आप एमए वगैरह एमएससी वगैरह चल रही है तो वो भी कंप्लीट हो जाएगी तब तक, ठीक है। दूसरी बात जो बहुत ज़्यादा ज़्यादा स्टूडेंट पूछ रहे हैं कि फोर्थ ईयर जो B A B Ed B S C B Ed वाले स्टूडेंट है वो सेकंड ग्रेड के लिए योग्य हो जाएंगे क्या? तो हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे, क्योंकि आपका नोटिफिकेशन आने से एग्जाम नहीं होगा। एग्जाम आपका पहले फर्स्ट ग्रेड का होगा और सेकंड ग्रेड का एग्जाम आपका हो सकता है दिसंबर या फिर जनवरी तक चला जाए या फिर उससे भी थोड़ा और आगे चला जाए। तो कुल मिला के जो भी स्टूडेंट जिस भी की तैयारी करना चाहते हैं, अगर फर्स्ट ग्रेड वाले स्टूडेंट है तो फर्स्ट ग्रेड को एक मेन टारगेट लेके चलें, क्योंकि आपको वैकेंसी जल्दी देखने को मिल जाएगी। और सेकंड ग्रेड वाले स्टूडेंट स्टूडेंट सेकंड ग्रेड को क्या है जो है टारगेट लेके चल सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं सबसे पहले कि कैसे पढ़ें, क्या पढ़ें। तो आप जो भी मटेरियल है वो टीचिंग का कलाम से पढ़ सकते हो, ठीक है। और मैथ वाले स्टूडेंट के लिए मैंने ज़्यादातर जो है हर एक चीज़ के बारे में वीडियो बना दिया, जो Ziva Study मैथमेटिक्स पर आप जाकर देख सकते हो। और मेरे बारे में मैं आपको बता देता हूँ, मेरा नाम मुकेश है, ठीक है, मुकेश जांगिड़। और मेरा इस बार जो है सेकंड ग्रेड मैथ और थर्ड ग्रेड साइंस में दोनों से सिलेक्शन हुआ था। तो मेरे मैंने जो भी चीज़ें आप मैंने खुद ने काम में ली, जो भी मटेरियल मैं पढ़ा उसके बारे में, प्लस जो भी चीज़ आपके लिए फायदेमंद हो सकती है उसके बारे में मैं आपको Ziva Study पर बताता रहूंगा। तो आप Ziva Study को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जो भी स्टूडेंट है अपनी तैयारी जारी रखें। जो भी आप मान लो कि सेकंड ग्रेड के योग्य हैं तो सेकंड ग्रेड को एज ए टारगेट लेके चलें, और फर्स्ट ग्रेड के योग्य हैं तो एज ए फर्स्ट ग्रेड को एज ए टारगेट लेके चलें। और मैंने आज से दो तीन महीने पहले भी आपको बता दिया था कि फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम पहले होगा, सेकंड ग्रेड का बाद में होगा, और थर्ड ग्रेड की अभी कोई संभावना नहीं बनती। पात्रता जरूर हो सकती है जो आप आराम से क्लियर कर लोगे दस पंद्रह बीस दिन पढ़ के भी, ठीक है। तो कुल मिला के यही बड़ी खबर है। और जो नोटिस कल वायरल हो रहा है वो जो सौ दिन की राज्य सरकार की कार्य योजना है उससे रिलेटेड है, तो वो एकदम सही और सटीक नॉलेज जो है आपका जो नोटिफिकेशन है वो सही है एकदम, ठीक है। किस साइट पर मिलेगा, क्या मिलेगा वो नहीं पता, क्योंकि जो है राजस्थान सरकार द्वारा जारी किया गया है, ना कि किसी आरपीएससी या फिर आरएसएसबी बोर्ड द्वारा जारी नहीं किया गया। वो राजस्थान सरकार की अपनी कार्य योजना है, हो सकता है वो डायरेक्ट प्रेस रिलीज किया गया हो। तो पीडीएफ जो है आपको कहाँ मिलेगी, कौन सी साइट पर मिलेगी, इसको भूलकर आप जो भी आप जिसमें भी योग्य हैं सेकंड ग्रेड में या फिर फर्स्ट ग्रेड में, उसकी तैयारी कर सकते हो, ठीक है। मैथ वाले student Ziva Study mathematics YouTube पर सर्च करें, ठीक है, और वहां से आप जुड़ सकते हो Ziva Study मैथमेटिक्स से। और मैंने वहां पर मैथ से रिलेटेड जो मेरी जितने भी जो मैंने तैयारी की थी उसके हिसाब से मैंने हर एक चीज़ साझा कर रखी है और कुछ शॉर्ट ट्रिक्स के वीडियो भी डाल रखे हैं, तो आप Ziva Study मैथमेटिक्स सर्च करके जुड़ सकते हो। और हमारे जो ट्विटर अकाउंट है उस पर भी जुड़ सकते हो लेटेस्ट अपडेट के लिए, क्योंकि अभी क्या है मैं स्कूल जाता हूँ जिसकी वजह से क्या है हर एक वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है। तो आप जो है ट्विटर पर जुड़ सकते हो Ziva Study के साथ, वहां पर मैं आपको पोस्ट के माध्यम से हर एक चीज जो मेरे पास आती है इन्फॉर्मेशन उसके बारे में आपको अवगत कराता रहूंगा। तो आप Ziva Study से जुड़े रहें और सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड दोनों में किसी एक को टारगेट लेके चले। हंड्रेड परसेंट वैकेंसी आने वाली है लोकसभा चुनाव से पहले, और ये बात मैंने आज से पहले भी कही है और अभी भी कह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट वैकेंसी आने वाली है। तो आप अच्छे से तैयारी करें। धन्यवाद, बने रहें Ziva Study के साथ।